प्रक्र गुंज आपके लिए लेकर आया है एक अदबुत जानकारी जी हाँ पान के पत्ते से संबंधित कुछ ऐसे गुण जो आपको भी नहीं होंगे मालूम तो जानते हैं पान के पत्ते के बारे में कुछ महत्यपूर्ण बाते ये महत्यपूर्ण जानकारी हमारे पास भेजी है पत्याला से शहनपरवीन जी ने पान के पत्ते जो दिल के आकार के होते हैं वे पोशन के एक भरपूर स्रोत भी है और हमें भारी औशद्य मूले प्रदान करते हैं पान की पत्तियां भारतिय संस्कृति का एक महत्यपून हिस्सा है पान के पत्तों को बड़े पैमाने पर विभिन वियन जनों में भी उप्योग किया जाता रहा है भारतिये और गेर भारतिये दोनों में ही इन पत्तों को शादी समरो धार्मिक पूजा से संबंदित घटनाओ और यहां तक की पूजा में भी प्रियोग मिलाया जाता है दक्षिंड भारतिय सस्कृति में कुछ सुपारी और नारियल के साथ दो सुपारी किसी भी शादी समरों के दौरान मेहमानों को दी जाती है आज हम आपको पान के पत्ते के दस अद्बुत फाइदे बता रहे हैं एक यदि आपके शरीर के किसी भी हिस्से पर कोई कट लग जाता है या फिर किसी तरह का घाव हो जाता है इसके अत्रिक शरीर पर आई सूजन आदी पर अगर आप पान के पत्ते को लगाते हैं तो आपको दर्ध से राहत मिलेगी दो आजकल असी फिसदी लोग कब जिसे परिशान है कारण हमारा खान पान इसमें भी पान का पत्ता महत्यपून भूमी का निभाता है यदि आपको पेट या पाचन संबंदी समस्या हैं तो पान के पत्ते को चबाने मात्र से ही आपको आराम मिलेगा इसका कारण इन पत्तियों में पाई जाने वाले एंटि आक्सिडेंट हैं वे आपके पी एच संतुलन को भाहल करते हैं और जब आप इसे खाली पेट लेते हैं तो आप अन्तत हैं खुद को चिकना और दर्द मुक्त मल त्याग करते हुए पाते हैं तीन यदि आप भूग की कमी से पीडित हैं और लगता है कि आपको उप्यूक्त कैलोरीज नहीं मिल पा रही है तो कुछ पान के पत्ते चबाने से ही मदद मिल जाएगी पत्तियां आपकी भूग को उत्तेजित करती हैं और आपके पी एच संतुलन को नियंत्रित करके भू पान की पत्यों को उप्यों करने से कफ और खासी में राहत मिलती है यदि आप अपनी मास पेशियों में तनाव या खिचाओं महसूस कर रहे हैं तो पान का पत्ता नारियल के तेल में मिलाकर अपने पैरों और पीट की मालिश करें ऐसा करने से आपका दर्द लालीमा और प्रति दिन पान को चबा कर फंगल इंफेक्शन का इलाज किया जा सकता है यह एक अद्बुत प्राकर्ति कुपचार है क्योंकि पत्तियों में एंटी फंगल गुण होते हैं और आपको लाब देते हैं पान के पत्ते मांसिक सतर्पता को बढ़ावा देने के लिए जाने जाते हैं जब आप इन्हें शेहत के साथ मिलाएंगे और इन्हें लेंगे तो यह टॉनिक के रूप में काम करेगा आप अधिकुर्जावान महसूस करेंगे 9. यदि आपको माईग्रेन या सिर्दर्ध हो रहा है तो पान के पत्ते की साहिता से आप दर्ध को कम कर सकते हैं यह एक स्वाभाविक रूप से सिर्दर्ध का इलाज करता है और अगर आप अपने माथे पर पत्तियों को रगणना पसंद नहीं करते हैं तो आप मालिश के 10. यदि किसी के चेहरे पर पिंपल्स हो गए हैं तो इसकी पत्तियों के रस को निकालें और इसे अपने चेहरे पर लगाएं मुहासों की समस्याओं के इलाज के लिए भी पान के पत्ते बहुत ही अच्छे माने गए हैं ब्लैक हैट्स को भी दूर करते हैं अब तक हमने पान सिहत के लिए बहुत अच्छा माना गया है प्रन्तु कुछ अन्य चीज़ों के साथ मिलाकर यदी आप इसका सेवन करते हैं तो यह हमें हानी भी पहुचा सकता है यदि आप पान को तंबाखु के साथ मिलाकर बहुत ज़्यादा खाते हैं तो इससे आपको मुगा कैंस कुछ लोगों को अधिक पान खाने से अलर्जी की प्रतिक्रिया हो सकती है मीठे पान के साइड इफेक्ट्स में से एक यह भी है कि यह आपके मसूडों को परिशान कर सकता है और जब आप बहुत अधिक इसको चबाते हैं तो आपके जबडों को यह सक्त कर देगा तो दोस्तों आशा करते हैं आपको हमारी यह रिपोर्ट पसंद आई होगी किर्पिया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल प्रकर गूंज न्यूस डेस के साथ जुड़े रहे है धन्यवाद